क्या आप एक ऐसा फंड ढूंढ रहे हैं जिसमें आप निवेश करके अपने बच्चों के भविष्य के लिए एक अच्छी धनराशि जोड़ पाएं? तो हम बात करेंगे एसबीआई की बहुचर्चित स्कीम के बारे में और आपको कैलकुलेट करके दिखाएंगे कि कैसे आप मात्र दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके 80 लाख की एक बड़ी धनराशि बना सकते हैं। तो आपको आज ही अपनी सेविंग स्टार्ट करनी चाहिए और एक अच्छे म्यूचुअल फंड में अपने बच्चों के भविष्य के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि बच्चे बढ़ती उम्र के साथ उस करियर का सपना देखने लगते हैं जिसमें उनका इंटरेस्ट होता है और अपने एम्बिशंस को या कहें तो अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए वो अपने पेरेंट्स की तरफ देखते हैं। तो अपने बच्चों के सपनों को साकार करने के लिए तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फर्दर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर वीडियो पसंद आए तो अपने नियर एंड डियर वन से शेयर भी करें। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे SBI Magnum Children's Benefit Fund investment plan के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस फंड की परफॉर्मेंस के बारे में। तो अगर आप दस हज़ार रुपये इसकी इंसेप्शन डेट पर यानी कि 29 सितंबर 2020 को अगर आप मात्र दस हज़ार रुपये लगाते तो आज की डेट में आपकी वैल्यू होती 23,744.20 रुपये, यानी कि आपको टोटल जो रिटर्न इससे मिलता वो होता 137.44%। अगर आप एसआईपी स्टार्ट करते सितंबर 2020 में यानी कि इसकी इंसेप्शन डेट पर दस हज़ार की अगर आप एसआईपी स्टार्ट करते तो इस फंड का अभी तक का परफॉर्मेंस जो सीएजीआर रहा है, एनुअलाइज रिटर्न रहा है, वो है 37.62%। तो इसके हिसाब से आपकी जो इन्वेस्टेड अमाउंट होती, जो आप तक जमा आज तक आप जमा करते, वो होते दो लाख चालीस हज़ार रुपये और, और उसकी सेल वैल्यू होती three lakh thirty four thousand two hundred fifty two और इस ट्रांजैक्शन से आपका प्रॉफिट होता ninety four thousand two hundred fifty two point nine one rupee का। तो इसकी ने आपको एक बहुत ही शानदार रिटर्न दिया है अपने छोटे से टेन्योर में। तो अब जानते हैं इस फंड की बाकी डिटेल्स के बारे में। ये एक सॉल्यूशन ओरिएंटेड स्कीम है। इसका मतलब है कि ये आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग की एक रिक्वायरमेंट को पूरा करने की कोशिश करती है। इसका पोर्टफोलियो इक्विटी और डेट से बना है, तो इसलिए ये एक एग्रेसिव हाइब्रिड स्कीम है। इक्विटी एक्सपोजर होने के कारण यह स्कीम हाई रिस्क कैटेगरी को बिलोंग करती है। तो आप सोचेंगे हाईली रिस्की इन्वेस्टमेंट को क्यों कंसिडर करना चाहिए अपने पोर्टफोलियो में या अपने चिल्ड्रंस की फ्यूचर ग्रोथ के लिए। तो आपको हम आगे बताएंगे कि कैसे आप रिस्क को मिनिमाइज कर सकते हैं, लेकिन पहले आप ये जान लें कि mutual funds अपना सारा पैसा, अपनी सारी इन्वेस्टमेंट sharemarket में ही निवेश करते हैं और भारतीय Stock Market लंबे समय से बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है और भविष्य में भी इसके बहुत अच्छा परफॉर्म करने की पूरी संभावना। तो आपको इक्विटी इन्वेस्टमेंट एक अच्छा रिटर्न बना कर देगी। अगर रिस्क ज़्यादा होता है तो हमेशा रिटर्न भी ज़्यादा होता है, अच्छा होता है। और रिस्क को कम करने के लिए एक ही स्ट्रेटेजी है कि आप लंबे समय तक इन्वेस्ट करें। जितना ज़्यादा आपका टाइम होराइजन होगा या जितने लंबे समय के लिए आप इन्वेस्ट करेंगे उतना ही आपका रिस्क मिनिमाइज होगा, रिस्क कम होगा और आपको मिलता है एक स्टेबल रिटर्न। तो आइए जानते हैं इस फंड के एसेट एलोकेशन के बारे में। तो जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं, ये फंड इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम है और इसकी इन्वेस्टमेंट इक्विटी में है 81.78% और बाकी है डेट और अदर कंपोनेंट्स में। तो अब बात कर लेते हैं इस फंड के पोर्टफोलियो के बारे में। तो आप देखेंगे कि इसकी सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है डेयरी लिमिटेड में, जो कि है 6.18%, नेटफ्लिक्स में है 5.86%, बजाज फाइनेंस में है 5.54%। बजाज फाइनेंस ने अपने निवेशकों को एक बहुत ही उम्दा रिटर्न दिया है। के अलावा ICICI bank, Max health care institute, State Bank of India, Hawkins cookware, so सभी नामी गिरामी कंपनीज इस फंड के पोर्टफोलियो में है और ये एक अनुमान है कि ये स्टॉक्स भविष्य में एक उम्दा परफॉर्मेंस देंगे, शानदार इनका रिटर्न जनरेट होगा। अब बात कर लेते हैं इस फंड की परफॉर्मेंस के बारे में। जैसा कि हमने आपको बताया कि ये फंड अभी रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है और इसकी अब तक की परफॉर्मेंस देखें तो इसने जो अपने निवेशकों को एब्सोल्यूट रिटर्न दिया है वो है 138.26% और एनुअलाइज रिटर्न की बात करें, सीएजीआर की बात करें तो एक साल का इसका सीएजीआर है 18.07% और छः महीने का रिटर्न है 6.33%। इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट है 580.6 करोड़। नेट एसेट वैल्यू है इसकी 23.83 के अराउंड। एक्सपेंस रेशियो है 2.59%। जितना कम एक्सपेंस रेशियो होता है किसी भी स्कीम का उतना ही आपका रिटर्न उस पर बढ़ता है। इसकी इन्वेस्टमेंट डिटेल्स की बात करें तो इसमें लमसम आप मिनिमम 5000 इन्वेस्ट कर सकते हैं और मात्र 500 रुपए से आप अपनी एसआईपी शुरू कर सकते हैं। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट की कोई लिमिट नहीं है। इस फंड में एग्जिट लोड है। अगर आप रिडम्पशन एक साल से पहले करते हैं, यानी कि अगर आप अपना पैसा एक साल से पहले ही निकाल लेते हैं अपनी निवेश की डेट से, तो आपको 3% का एग्जिट लोड देना पड़ता है। अगर आप दो साल से पहले आप रिडीम कराते हैं तो आपको 2% का एग्जिट लोड देना होता है। अगर आप रिडम्पशन तीन साल से पहले कराते हैं लेकिन दो साल के बाद, तो आपको मात्र 1% इस पे एग्जिट लोड देना होता है। तीन साल के बाद इस पे कोई भी एग्जिट लोड नहीं है। इसके फंड मैनेजर हैं आर श्रीनिवासन, इनको 19 इयर्स का एक्सपीरियंस है। अब बात करते हैं टैक्सेशन की। जैसा कि ये इक्विटी कैटेगरी को बिलोंग करता है तो इक्विटी में टैक्सेशन यही होता है कि अगर आप एक साल से पहले अपनी यूनिट सेल, सेल करते हैं या फिर आप अपना पैसा निकालते हैं तो आप पर लगता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और वो है 15% के हिसाब से। अगर आप एक साल के बाद रिडम्पशन कराते हैं तो आप आते हैं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की कैटेगरी में, जो कि है 10%, और वो भी आपको 10% तभी देना होता है जब आपका एक ही साल में जो गेन है, जो आपने प्रॉफिट कमाया है, वो एक लाख से ज़्यादा है या एक लाख को एक्सीड करता है। तो अब हम बात करते हैं आपके इन्वेस्टमेंट प्लान के बारे में कि आप किस तरह से निवेश करें। आपके पास जो भी राशि है कि आप एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट से कैसे आप एक बड़ा अमाउंट बना सकते हैं। तो हमने मात्र पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ की एस I P और एक दस हज़ार की छोटी इन्वेस्टमेंट का एग्जाम्पल लिया है। आपको हम कैलकुलेशन के साथ दिखाते हैं कि कैसे एक पाँच सौ रुपये की एस I P से आप एक अच्छा इन्वेस्टमेंट अमाउंट बना सकते हैं। तो अगर आप पाँच सौ रुपये की एस I P पच्चीस परसेंट के रेट ऑफ से करते हैं, क्योंकि इस स्कीम ने अब तक अपने निवेशकों को रिटर्न दिया है, तो अगर ये स्कीम आपको मात्र 25% भी सालाना रेट ऑफ रिटर्न देती है और आप 20 साल के लिए अगर अपनी सिर्फ पाँच सौ रुपये की एस I P करते हैं तो टोटल जो आप फंड जोड़ेंगे, आपकी जो इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगी वो होगी एक लाख बीस हज़ार रुपये और आपको कितनी अमाउंट मिलेगी अगर आप सेल करते हैं 20 साल बाद, तो वो होगी thirty four lakhs twenty nine thousand five hundred forty eight. वहीं अगर आप थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं और अगर आप 500 से हज़ार रुपये की एस I P शुरू करते हैं, 25% का रिटर्न आपको इस फंड से मिलता है और आप 20 साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो टोटल आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी, जो आप फंड जोड़ेंगे वो आपके जाएंगे टू लाख फोर्टी थाउजेंड के अराउंड और आपकी जो इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगी, जो उस टाइम आप सेल कर सकते हैं, जो आपको मिलेगा वो होगा 70 लाख के आसपास, जो कि है sixty eight lakh fifty nine thousand ninety five rupees के। वहीं अगर आप पंद्रह सौ रुपये की एस I P start करते हैं, सेविंग कर सकते हैं, तो 25% के रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से अगर आप 20 साल के लिए ही इन्वेस्ट करते हैं तो टोटल आपकी इन्वेस्टमेंट होगी मात्र तीन लाख साठ हज़ार रुपये और उस टाइम पर अगर आप सेल करेंगे तो आप बना सकते हैं 1 करोड़ से अबव का इन्वेस्टमेंट वैल्यू इस स्कीम। तो अब तक हमने बात की तीन स्ट्रेटेजी के बारे में जहां हमने टाइम ड्यूरेशन रखा था 20 इयर्स, बट अगर आप ज़्यादा समय के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे अगर आपका होराइजन हम 25 से 30 साल कर दें और आप मात्र 500 रुपये की एस I P अपनी जारी रखते हैं 30 साल के लिए, तो आप टोटल इन्वेस्ट करेंगे एक लाख अस्सी हज़ार और आपकी इन्वेस्टमेंट वैल्यू आप बिलीव नहीं करेंगे 4 करोड़ के अबव होगी।
फोर करोड़ का मतलब है ये पैसा उस समय आपके बच्चों के लिए कितना काम आ सकता है। तो इससे आप जान सकते हैं कि अगर आप Stock Market में लंबे समय के लिए निवेश करते हैं तो आपको मिलता है एक शानदार और उम्दा रिटर्न। वहीं अगर आपकी एस आई पी अमाउंट एक हज़ार रुपये है और आप तीस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो टोटल आपकी इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगी थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड के अराउंड, और जो आपकी इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगी, जो उस टाइम आपका मार्केट प्राइस होगा, वो होगा एट करोड़ के अबव। वहीं अगर आप लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं दस हज़ार रुपये की, तो पच्चीस परसेंट की रेट ऑफ रिटर्न से तीस साल के लिए आप लगाते हैं तो मैच्योरिटी अमाउंट होगी eighty lakh seventy seven thousand nine hundred thirty six, और आपका सिर्फ प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट होगा eighty lakh sixty seven thousand nine hundred thirty six. वहीं अगर आप एक लाख का लमसम इन्वेस्टमेंट करते हैं पच्चीस परसेंट के रेट ऑफ रिटर्न से तीस साल के लिए, तो आपको मात्र एक लाख लगाने पर आपको मिलेंगे आठ करोड़ से ज़्यादा का अमाउंट।
Thanks for watching our video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। For more updates please press the bell icon. So let's get started with multi cap wealth.